आपने कभी सोचा है कि आपका सबसे ज़्यादा वक्त कहाँ बीतता है? ये वो जगह है जो है आपके घर में, आपकी किचन, और किचन में आपके दोस्त हैं आपके बर्तन। तो आज मैं बर्तनों की बात करूंगी। आपके किचन के सारे बर्तनों पर एक कुछ बहुत खास चीज़ बताने वाली हूँ, कान लगाकर सुनिएगा। आज मैं आपको आपकी राशि और आपके लकी मेटल के हिसाब से बरकत वाला बर्तन बताऊंगी और दिखाऊंगी भी। आपको किचन के सामान से खूबसूरत बनाने वाली ब्यूटी टिप भी होगी। जी हाँ, और बेहद सस्ते में आपकी स्किन निखरेगी और आपको मां अन्नपूर्णा के आशीर्वाद का भी मंत्र बताऊंगी। घर में कभी भी खाने पीने की कमी नहीं होगी। आज मैं आपको पांच महा उपाय बताऊंगी। जी हाँ, ये पांचों महा उपाय रसोई से जुड़े होंगे। आज के पहले महा उपाय की बात कर लेते हैं। क्या आपके घर में दुर्भाग्य बार बार दस्तक देता है? आपको समझ नहीं आता ऐसा क्यों हो रहा है? कहीं आपकी रसोई में तो दिक्कत नहीं है? आपके घर के प्रवेश द्वार से आपकी रसोई का चूल्हा नहीं दिखना चाहिए, लेकिन फिर भी किसी वजह से आपको मुख्य द्वार के सामने रसोई बनवानी पड़ रही है तो आप रसोई के सामने एक मोटा पर्दा लगवा दीजिए। आज है बर्तन स्पेशल, तो सबसे पहले आपके घर के बर्तन की बात करेंगे। आपके दिन का बड़ा हिस्सा बर्तनों के साथ ही तो बीतता है। ये बर्तन शुभ हैं या अशुभ, ये क्या हो सकते हैं, ये हम जानेंगे। इसके लिए आपको कोई भी बर्तन इस्तेमाल नहीं करना है, बल्कि अपनी राशि के हिसाब से बर्तन का मेटल चुनना चाहिए। वो क्या होगा जानिए। मेष, सिंह और वृश्चिक लगन वाले लोगों के लिए तांबे के बर्तन सबसे ज़्यादा लाभदायी हैं, क्योंकि तांबे का बर्तन इन्हें कई बीमारियों से बचाता है। मिथुन, धनु और मीन और कन्या राशि वालों को स्टील के बर्तनों का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी याददाश्त में गिरावट लाते हैं, कई बीमारियों की वजह भी बनते हैं। स्टील के बर्तनों के स्थान पर आप कांसे या कॉपर के बर्तनों का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि ये आपके लिए पूरी तरह से लाभदायक हैं। तुला, वृष, कर्क वाले लोगों को चांदी या फिर मिक्स पीतल या फिर दोनों मेटल को मिक्स से बने बर्तनों में खाया पिया करें, इससे आपको लाभ मिलता है। अगर आप स्टील या लोहे के बर्तन का इस्तेमाल करते हैं तो आपको कई बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। मकर राशि वाले हमेशा लकड़ी के बर्तनों का प्रयोग करें तो बहुत अच्छा रहेगा। लकड़ी के बर्तन आपके लिए रामबाण इलाज का काम करते हैं। इसके अलावा लकड़ी के बर्तन आपकी सोचने की क्षमता को भी बढ़ाते हैं। कुंभ लग्न या कुंभ, कुंभ राशि के लोगों को स्टील के लिए बर्तनों को यूज़ करना चाहिए, यह आपके लिए बेस्ट है। और कभी-कभी आप मिट्टी के बर्तनों में भी भोजन ज़रूर करें और केवड़ा मिले पानी पिएं, इससे आपके शरीर को ताकत और तंदुरुस्ती दोनों मिलती है।
आपकी रसोई पर मां अन्नपूर्णा की कृपा जरूर जरूर होनी चाहिए। मां अन्नपूर्णा को आपको कैसे प्रसन्न करना है, एक महामंत्र बताने जा रही हूँ। मेरे कुछ दर्शकों की शिकायत है कि मंत्र नोट नहीं कर पाते, इसीलिए मैं बहुत आराम आराम से पढ़ूंगी, आप नोट कर लीजिए। मंत्र क्या है नोट कीजिए। ओम ह्रीम क्लीम नमो भगवती महेश्वरी ममाभि मत मंत्र देहि देहि अन्नपूर्ण स्वाहा। मंत्र जपने की विधि क्या है? इस मंत्र का जाप सूर्योदय के समय या उससे पहले करना बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। ये मंत्र बिना किसी मूर्ति के सिर्फ सामने थोड़ा सा अन्न रखकर पूजा आप कर सकते हैं, लेकिन किसी नदी के किनारे या फिर किसी अकेली जगह पर अनुष्ठान करना सही होगा। इस मंत्र की साधना के लिए चांदन का समय ज़्यादा शुभ माना जाता है, यानी कि शुक्ल पक्ष। इस मंत्र का 21 दिन तक रोज 5 माला का जाप करना चाहिए। इसका सफल अनुष्ठान करने वाले पर अन्न की कभी कमी नहीं रहती, उसके घर में खाने पीने की चीज़ें हमेशा रहती हैं। बर्तन स्पेशल में अब और बहुत खास बात, हर हाउसवाइफ को पता होना चाहिए कि बर्तन कई तरह के मेटल के बने होते हैं। आपके घर में कोई भी मेटल के बर्तन होंगे, लेकिन कौन से मेटल के बर्तन अच्छा होता है और कौन से मेटल का बर्तन सेहत के लिए ख़राब होता है, आपको ये बता देती हूँ। देखिए, सोना एक महंगा मेटल है। सोना लाल, सफ़ेद और पीले रंग में होता है, लेकिन भारत में सबसे ज़्यादा पीला सोना प्रयोग में लाया जाता है। सोने के बर्तन में पहले के राजा महाराजा भोजन करते थे। सोना एक गर्म मेटल है। सोने से बने बर्तन में भोजन बनाने और करने से शरीर के हिस्से कठोर, बलवान, ताकतवर और मजबूत बनते हैं। साथ ही साथ सोना आंखों की रोशनी बढ़ाता है, आंखों को तेज करता है। चांदी, सोने के बाद दूसरी कीमती मेटल जो है वो है चांदी। चांदी एक ठंडा मेटल है जो शरीर को अंदर से ठंडक पहुंचाता है, शरीर को शांत रखता है। इसके बर्तन में भोजन बनाने और करने से कई फायदे होते हैं, जैसे कि दिमाग तेज़ होता है, आँखों को सेहत मिलती है, आँखों की रोशनी बढ़ती है और इसके अलावा पितृदोष, कफ और गैस पर भी कंट्रोल होता है। देखिए, चांदी के बाद कांसे के बर्तन, जी हाँ, कांसा वो मेटल है जिसके बर्तनों का उपयोग लाया जाता है जो कीमती होते हैं। ये चांदी से तो सस्ता होता है, लेकिन बाकी चीज़ों से महंगे होता है। इस बर्तन का इस्तेमाल मिडिल क्लास फैमिली में पहले के टाइम होता था। इसके बने बर्तन में खाना खाने से बुद्धि तेज़ होती है, खून प्योरीफाई होता है, भूख बढ़ती है, लेकिन कांसा खट्टी चीज़ें परोसने के काम नहीं लाना चाहिए। इस मेटल से मिलकर खट्टी चीज़ें जहरीली हो जाती हैं। इसके बाद आता है तांबा। तांबे के बने बर्तन का हर घर में पूजा पाठ में इस्तेमाल लाया जाता है, किया जाता है। इस बर्तन का पानी बीमारी से बचाता है, खून को शुद्ध करता है, यादाश्त को अच्छा रखता है, लिवर की समस्या दूर करता है। तांबे का पानी शरीर के टॉक्सिक एलिमेंट को खत्म कर देता है, इसीलिए इस बर्तन में रखा पानी सेहत के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। लेकिन तांबे के बर्तन में दूध नहीं पीना चाहिए, इससे शरीर को नुकसान होता है।
इसके बाद आते हैं पीतल के बर्तन। कई घरों में पीतल के बर्तन का भी इस्तेमाल होता है। इसमें भोजन पकाने और करने से कई तरह की बीमारियों से मुक्ति मिलती है। लोहा, लगभग हर घर में लोहे के बर्तन का प्रयोग भी होता है। इसमें बने खाने में शरीर में शक्ति मिलती है। इससे जो खाना बनता है शरीर को शक्ति देता है। इसमें आयरन होता है। लोहा कई रोगों को खत्म करता है, शरीर में सूजन और पीलापन नहीं आने देता। लेकिन लोहे के बर्तन में खाना नहीं खाना चाहिए, क्योंकि इसमें खाना खाने से बुद्धि को नुकसान होता है। लेकिन लोहे के बर्तन में पानी पीना बहुत अच्छा होता है। इसी तरीके से स्टील, स्टील के बर्तन से नुकसान नहीं होता, इसीलिए ये ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। इसमें खाना बनाने और खाने से शरीर को कोई फ़ायदा भी नहीं पहुंचता, तो नुकसान भी नहीं होता। अब एल्यूमिनियम की बात करते हैं। एल्यूमिनियम बॉक्साइट का बना होता है। इसमें बने खाने से शरीर को सिर्फ और सिर्फ नुकसान होता है। यह आयरन और कैल्शियम को सोखता है, इसीलिए इसे बने खाने का उपयोग नहीं करना चाहिए। इससे हड्डियां कमज़ोर होती हैं, मानसिक बीमारियां होती हैं, लिवर और नर्वस सिस्टम को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इसीलिए अंग्रेज़ जेल के कैदी को इसमें खाना परोसा करते थे और इसमें पकाया करते थे। आइए बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का। देखिए, धनतेरस पे हम नया बर्तन खरीदते हैं और भगवान को पूजा में अर्पित करते हैं और फिर उसका इस्तेमाल करते हैं। ठीक इसी तरीके से अगर आप शुक्ल पक्ष के संडे को अपने घर में चाहे एक तांबे का चम्मच लाएं, महीने में एक बार लाएं, तीन महीने में एक बार लाएं, इससे सूर्य मजबूत होगा, आपके घर से बीमारियां जाएंगी, आपका मान सम्मान बढ़ेगा और आप लोगों की सारी प्रॉब्लम सॉल्व होने लगेगी। तो पहले जब नया कॉपर का बर्तन शुक्ल पक्ष के संडे को लाएं तो पहले भगवान को अर्पित करें, उन्हें जल ग्रहण करने के लिए मंदिर में छोड़ दें, फिर अगले दिन से उपयोग करें। इससे अच्छा उपाय सूर्य को बढ़ाने का नहीं हो सकता। आइए बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की। अब रसोई के दूसरे महा उपाय को जान लेते हैं। क्या घर से जुड़ा दुर्भाग्य दूर करना चाहते हैं? वैसे तो वास्तु के मुताबिक रसोई की सही जगह दक्षिण और पूर्व के बीच, जिसको साउथ ईस्ट बोलते हैं, वहां पर है। लेकिन अगर आपके घर की रसोई इस डायरेक्शन में नहीं है तो आप रसोई में कुछ ऐसे चित्र लगाएं जिनमें ऋषि मुनि यज्ञ कर रहे हों। इससे ना सिर्फ आपको घर में आर्थिक तंगी खत्म होगी, बल्कि रसोई का वास्तु दोष भी दूर हो जाएगा। आज क्योंकि बर्तन की बात हो रही है तो चलिए आपको किचन और खास बर्तन से जुड़ी एक ब्यूटी टिप बता देती हूँ।
हम बात करते हैं कुछ ऐसी चीज़ों की जिनको आप अक्सर यूज़ करते होंगे, चाहे वो एक प्याज हो, चाहे वो घिया हो, चाहे वो गाजर हो, ऐसी ऐसी चीज़ें जो कि आपके किचन में आपके हाथों से रोज़ गुजरती हैं पर आपको पता ही नहीं कि वो कितनी हुनरमंद हैं। बालों में फॉलिंग की प्रॉब्लम है, डलनेस की प्रॉब्लम है, डैंड्रफ की प्रॉब्लम है, कई बार बच्चे अगर स्कूल जा रहे होते हैं तो जुओं की प्रॉब्लम है, लाइसिस की प्रॉब्लम है, उस टाइम पर अगर आप सच में अपने बालों को हेल्दी रखना चाहते हैं तो आपको काम आएगा ये अनियन। अगर आप प्याज का जूस निकाल कर बालों के अंदर कॉटन से थोड़ा थोड़ा लगाते हैं तो आपके बालों के अंदर it works like an antiseptic lotion, जो कि आपके बालों को पूरा अंदर से नीट एंड क्लीन कर देता है और बालों को स्मूथनेस भी देता है। कई बार बालों में केमिकल डैमेज आ जाता है या बाल ड्राई हो जाते हैं, दो मुँहे बाल, स्प्लिट एंड्स आ जाते हैं, तो उस टाइम पे जो घिया है सिर्फ आपके पेट के लिए ही नहीं, आपके बालों के लिए भी अमृत की तरह काम करता है। आपने इसको ग्रेट करके उबालना है। उबालता मतलब कि कम से कम ये कि अगर एक लीटर पानी में आपने इसको उबाला है तो आधा लीटर रह जाना चाहिए। उसके बाद उसको छान लीजिए और अपने बालों में लगाकर टॉनिक की तरह छोड़ दीजिए। अप्रॉक्सीमेट थर्टी मिनट छोड़ना है आपको। तो it's the best hair tonic you can ever have. इसके अलावा कई बार आपको डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम आ जाती है, लाइक कि काले घेरे आ रहे हैं या आइज़ के नीचे आपकी जिसको कहते हैं रिंकल्स या सॉफ्ट लाइंस होती हैं, उस टाइम पे सबसे ज़्यादा काम करने वाली चीज़ होती है दैट्स गाजर। लाइक गाजर इसलिए कि अगर आपके पास कच्चा आलू है, कच्चा खीरा है, इवन खीरा इज़ वेरी नाइस, बट गाजर और खीरा को अगर आप ग्रेट करके, कद्दूकस करके इसका जो मैश होता है उसको अपने आइज़ पर लगाते हैं, रख के छोड़ना होता है 20 मिनट, उस दौरान अपने आइज़ को बंद रखना है, रेस्ट लेना है, तो you will see कि बहुत जल्दी जो इसमें विटामिन ए होता है या विटामिन, इसके अंदर ऐसे ऐसे विटामिन होते हैं जिनका मैं नाम भी याद नहीं रखना चाहती, like it's so much full of protein and vitamin. अगर आप इसको रेगुलरली यूज़ करते हैं, आपके आइज़ के नीचे की fine lines are really disappearing, you will find out very soon. जब भी आपको लगे कि आपकी स्किन ढलक रही है, उस टाइम पर उसको टाइट करना है, तो you should never forget the beans. Beans में basically there is something called a little of starch. तो इस समय आपको this is also vegetable which is called टिंडा। टिंडे के बीज निकालने हैं, पूरा टिंडा आपको यूज़ नहीं करना, सिर्फ अंदर के बीज, टिंडे के बीज और बीन्स। बीन्स को भी आपने बाहर वाली लेयर को नहीं लेना। अगर आप देखेंगे तो इस बीन्स के अंदर बीज होते हैं, तो ये जो बीन्स के बीज हैं, तो आपने इन बीजों को निकालना है। टिंडे के बीज और बीन्स के बीज को अगर आप पीस लेते हैं और सिर्फ आपने यहाँ पे नीचे जो आपकी डबल चिन आ रही है या सैगिंग चिन आ रही है, वहाँ पर पैक की तरह यूज़ करना है। You will see within like one month, अगर आप हफ्ते में दो बार भी लगा रहे हैं बीन्स एंड घी के बीज का pack, it will be so much working like a tightening pack. Tanning हो जाती है, कालापन आ रहा है, धूप से आ गई टैनिंग, या आप कहीं घूमने गए उसकी वजह से टैनिंग आ गई, तो उस समय आपको टमाटर को कभी नहीं भूलना। टमाटर is a very good product. अगर आपकी यहाँ एल्बोज काली हो रही हैं, टमाटर काटा, उसको आपने थोड़ा थोड़ा यहाँ पर हल्का हल्का रब करना शुरू कर दिया। नकल्स काले हो रहे हैं, नकल्स के ऊपर आपने रब करना शुरू कर दिया। तो इसके पीसेस लेकर keep rubbing wherever you feel there is an accumulation of melanin. Melanin मतलब जहाँ कालापन ज़्यादा बन रहा है आपका। तो देखा किस तरह से घर पे ही आपके किचन में मौजूद इन छोटी छोटी चीज़ों के साथ अपना आप हेड टू टो पूरी की पूरी केयर कर सकते हैं। तो keep looking beautiful and keep glowing in your kitchen.
अब रसोई से जुड़ा हुआ आज का तीसरा महा उपाय क्या है ये जान लेते हैं।
क्या घर में कलह रहती है? हो सकता है आपके घर की रसोई में दोष हो। रसोई के वास्तु दोष को मिटाने के लिए आप एक तांबे का कलश लें और इसमें पंचरत्न को डाल दें। इसके बाद आप इस कलश को रसोई के ईशान कोण में यानी कि नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में स्थापित कर दें। घर की कलह दूर होगी। किचन की बात हो और नानी माँ के नुस्खे ना हो, ऐसा कैसे हो सकता है? ये पॉसिबल ही नहीं है। तो चलिए, इंतज़ार किस बात का, फटाफट नानी माँ के नुस्खे बता देती हूँ, हर हाउसवाइफ के काम आएंगे। कड़े नींबू को गर्म पानी में थोड़ी देर के लिए छोड़ देने के बाद फिर उसे काटने से नींबू से ज़्यादा रस निकलता है। एक महीने में एक बार मिक्सर में नमक डालकर चला देने से मिक्सर के ब्लेड्स तेज़ हो जाते हैं। नूडल्स उबालने के बाद अगर उसमें ठंडा पानी डाल दिया जाए तो वो आपस में चिपकेंगे नहीं। रसोई घर ऐसा होना चाहिए जिसमें दिन में इनफ रोशनी आनी चाहिए। रसोई घर में दिन में भी अंधेरा हो तो वास्तु के हिसाब से भी सही नहीं होता और ना ही ये आपकी सेहत के लिए अच्छा है। अगर रसोई में कहीं कोई चिपचिपी चीज़ गिर जाए तो उसके ऊपर ब्लीच डाल दीजिए और फिर उसे ब्रश से साफ कर दीजिए। फर्श को चमकाने के लिए एक कप सिरका में गर्म पानी डालकर फर्श को साफ करने से ये चमकने लगता है। आटा गूंदते वक्त पानी के साथ थोड़ा सा दूध मिला देने से रोटी ज़्यादा स्वादिष्ट हो जाती है। चीनी के डब्बे में छः सात लौंग डाल देने से चीनी में चींटियां नहीं लगती हैं। एक चम्मच चीनी को भूरा होने तक गर्म कीजिए और फिर इसे केक के मिक्सचर में गर्म किए हुए चीनी को मिला दीजिए। इससे केक का रंग अच्छा हो जाएगा। कटे हुए सेब में नींबू की कुछ बूंदें मिला देने से सेब के ऊपर का भाग काला नहीं होगा। सारे बर्तन रात में ही साफ कर लीजिए, ये वास्तु के हिसाब से भी सही है और आपकी सेहत के लिए भी एक सही आदत है। और इसका एक बड़ा फायदा ये भी होगा कि सुबह-सुबह उठकर बर्तन धोने की टेंशन नहीं होगी आपको। आलू के पराठे बनाते वक्त आलू को मिक्सचर में थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल देंगे, इससे पराठे का स्वाद और भी बढ़ जाएगा। मिर्ची के डिब्बे में थोड़ी सी हींग डाल दीजिए, इससे मिर्च ज़्यादा वक्त तक चलेगी। लहसुन को हल्का सा गर्म कर देने के बाद लहसुन को छीलने में बहुत सुविधा होती है। चावल में कुछ बूंदे जब आप पकाते हैं तो कुछ बूंदे तेल और नींबू का रस जब आप डाल देते हैं तो चावल खिला खिला रहता है। दाल बनाते वक्त एक चुटकी पिसी हुई हल्दी और बादाम का तेल कुछ बूंदे डालने से दाल जल्दी पक जाती है और इसका स्वाद भी अच्छा लगता है। मिर्च के डंठल को तोड़कर मिर्च को फ्रोज़र में फ्रीज करने से लंबे समय तक वो टिकती है। अगर आप रात को चना भिगोना भूल गए तो उबलते हुए पानी में चने को भिगोएं, इससे चना जल्दी फूल जाएगा। अगर किचन में काम करते वक्त आप जल जाएं तो उस जगह पर आप बर्फ़ रगड़ें, आलू पीस कर लगाएं, घी या नारियल तेल लगाएं या केले को मैश करके लगाएं। झटपट जानते हैं आज के चौथे महा उपाय के बारे में, क्या है ये जान लेते हैं।
क्या परिवार को बार बार मुसीबत का सामना करना पड़ता है? रसोई हो या घर, सामान अस्त व्यस्त नहीं पड़ा रहना चाहिए, पर यह राहु केतु का बुरा प्रभाव पड़ता है, जिसके कारण घर में सदस्यों को कई तरह की मुसीबतों का सामना करना पड़ता है। इसीलिए रसोई को हमेशा साफ सुथरा और सेटल रखें, मुसीबतों से कम पाला पड़ेगा। एंटरटेनमेंट की बात बाद में, पहले आपके कल फ्यूचर की बात। क्या करना है आपको अपनी राशि के हिसाब से जानिए। सबसे पहले मेष राशि की बात। मेष राशि वाले लोग सोच समझकर यात्रा कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 61%। वृश्चिक राशि वाले लोग सरसों के तेल का दान जरूर करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 77%। मिथुन राशि वाले लोग मंदिर में केले का दान करें। भाग्य साथ दे रहा है आपका 65%। कर्क राशि वाले लोग लाल मिर्च का दान कीजिए आप। किस्मत साथ दे रही है आपका 68%। सिंह राशि वाले लोग बच्चों को काली मिठाई खिलाइए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 76%। कन्या राशि के लोग पीपल के पेड़ में धागा लपेटे कल। लक साथ दे रहा है आपका 71%। तुला राशि के लोग माँ लक्ष्मी को गुलाब या कमल के फूल चढ़ाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 75%। वृश्चिक राशि के लोग हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए। लक साथ दे रहा है आपका 72%। धनु राशि के लोग मूली का दान कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 65%। मकर राशि के लोग ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का 11 बार जाप करें। किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। कुंभ राशि के लोग विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 71%। और मीन राशि के लोग सुबह शाम और रात को कपूर जलाइए। लक साथ दे रहा है आपका 67%। फेसबुक में तेजस ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। वो प्रॉपर्टी के काम में सक्सेसफुल नहीं हो रहे, जिसका उपाय जानना चाहते हैं। तेजस, जब आप सो कर उठते हैं तो राइट पैर को पहले ज़मीन पर रखें, भूमि को पूरे पाम के साथ में टच करें, माथे पर लगाएं, धरती माँ को प्रणाम करें। जब आपकी अर्थ एलिमेंट स्ट्रांग होगा तो प्रॉपर्टी से फायदा होगा। दूसरी बात, हनुमान जी के राइट शोल्डर का सिंदूर लाकर माथे और नाभि पे लगाइए, आपका मंगल भी स्ट्रांग होगा और प्रॉपर्टी से गेन्स होंगे। अब हम जानेंगे आज के पांचवें और आखिरी महा उपाय को।
क्या आपको समझ नहीं आ रहा है कि रसोई का वास्तु दोष कैसे दूर करना है? आप रसोई को भी नहीं हटा सकते। रसोई के वास्तु दोष को मिटाने के लिए सबसे आसान और सरल उपाय है कि आप रसोई के आग्नेय दिशा यानी कि साउथ ईस्ट डायरेक्शन में, रसोई के साउथ ईस्ट का बीच का जो हिस्सा है रसोई का, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में एक बल्ब लगा दें रेड कलर का। जब भी आप खाना बनाएं तो उसे जला कर रखें, वास्तु दोष कट जाएगा।